नमस्कार, आप देख रहे हैं T N twenty four into seven और मैं तरुण प्रताप सिंह। आज कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी अमेठी के दौरे पर थे और उन्होंने वहीं से दो घोषणाएँ की। दोनों बहुत ही महत्वपूर्ण घोषणाएँ उत्तर प्रदेश के संदर्भ में थी। पहली घोषणा क्या थी? पहली घोषणा ये थी कि पूर्वी उत्तर प्रदेश की जनरल सेक्रेटरी बहन प्रियंका गांधी को बना दिया। दूसरी घोषणा दूसरी घोषणा थी कि ज्योतिरादित्य सिंधिया, जिनको पश्चिमी उत्तर प्रदेश कांग्रेस की कमान दी गई, यह तब हुआ जब सपा और बसपा का गठबंधन अभी 12 जनवरी को हुआ ही था औपचारिक रूप से, और उस पर कांग्रेस की तरफ से लगातार उनकी प्रतिक्रिया जानने की कोशिश की जा रही थी। प्रियंका का प्रवेश एक तरह से कांग्रेस के लिए आफत भी है और कांग्रेस के लिए फायदेमंद भी है। बहुत पहले से प्रियंका गांधी को लगातार सक्रिय राजनीति में लाने की बात कांग्रेस कार्यकर्ता और दबी स्वर में भी कहते थे। कई बार बैनर और पोस्टर के माध्यम से भी उस स्वर को व्यक्त किया था, लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस की अध्यक्षा पूर्व में जो रही हैं सोनिया गांधी, वो भी इस मसले पर बा, बात करने से बचती आती थी और राहुल गांधी भी बचते आते थे। वो कहते थे कि जब तक प्रियंका गांधी नहीं चाहेंगी तब तक वो सक्रिय राजनीति में नहीं आएँगी। तो पहला प्रश्न यही उठता है कि क्या प्रियंका के इच्छा से ये हुआ है या वक्त की नज़ाकत को राहुल गांधी समझते हुए फैसला लिया है कि नहीं, अब प्रियंका की जरूरत कांग्रेस को यूपी में है, क्योंकि एक बड़ा चेहरा और एक बड़ी महिला और कद्दावर चेहरा की जरूरत काफी समय से कांग्रेस को थी, क्योंकि सोनिया गांधी सक्रिय राजनीति से एक तरह से कहें तो लगभग संन्यास की तरफ बढ़ रही हैं। उस दौर में उस वैकेंट जो वैक्यूम क्रिएट होगा सोनिया गांधी के जाने के बाद, उस वैक्यूम को भरने का प्रयास हो सकता है कि आने वाले दिनों में प्रियंका करती नजर आए। अभी तक प्रियंका अमेठी और राहुल रायबरेली का काम देखती थी, क्योंकि दोनों सीटें उनके भाई और उनकी माता का था, तो उन्हीं दोनों सीटों पर सक्रिय रहा करती थी। लेकिन 2017 का विधानसभा का चुनाव सभी को याद है, यूपी के दो लड़के साथ आए, राहुल और इसके अलावा अखिलेश यादव, वो दोनों साथ आना उन दोनों का कहीं ना कहीं लोग बता रहे थे, जो राजनीतिक गलियारों में और पत्रकारों की गलियों में जो खबरें चल रही थी कि कहीं ना कहीं ये प्रियंका का हाथ था। तो क्या तभी सक्रिय राजनीति में और कई मसलों पर प्रियंका का सीधा सीधा हस्तक्षेप हुआ करता था, जैसे अभी हालिया में मध्य प्रदेश और गुजरात और इस मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री चयन प्रक्रिया में भी सीधे जो खबरें आई वो यही थी, बता रही थी कि प्रियंका का सीधा सीधा हस्तक्षेप था। अब आते हैं कि प्रियंका के आने से फायदा क्या होगा। प्रियंका के आने से पहली बात फायदा ये होगा कि अचानक युवाओं में उत्साह होगा। 2004 के दौर में राहुल गांधी भी कुछ इसी तरह से इमर्ज किए थे, यूथ कांग्रेस की उनको कमान दी गई थी और अचानक पूरे भारत में अप्रत्याशित जीत कांग्रेस ने दर्ज की और यूपीए फर्स्ट का से मिलकर उन्होंने गठबंधन के साथ सरकार बनाई। तो प्रियंका के आने से जो कांग्रेस का एक काडर वोटर जो काफ़ी निराशा में था उसको एक आवाज़ मिलेगी, क्योंकि प्रियंका एक अच्छी वक्ता हैं और अपनी बातें बहुत क्लियर करती हैं। तो इस हिसाब से अगर देखें तो पहला फायदा तो यही है।
दूसरा फायदा जो कि सात दशमलव चार प्रतिशत वोट पिछले लोकसभा में मात्र पाई थी और मात्र दो सीटें ही जीत पाई थी और छह सीटों पर दूसरे नंबर पर रहने वाली कांग्रेस इस बार कम से कम यहाँ बीस सीटें वो जीतना चाहती है ताकि यूपीए थर्ड की या अगर आप कांग्रेस की सरकार बने तो उसमें वो मददगार हो। एक और कारण जो प्रियंका को यहाँ लाना मजबूरी बन गया, क्योंकि अखिलेश और मायावती का गठबंधन बनने के बाद कहीं ना कहीं राहुल और अध्यक्ष, राहुल गांधी को अध्यक्ष बनने के बाद कहीं ना कहीं एक बड़े चेहरे की तलाश थी कांग्रेस को, जो उत्तर प्रदेश का हो, जो उत्तर प्रदेश की बातें करता हो और उत्तर प्रदेश को एकजुट ला सकता था। तो वो काम हो सकता है आने वाले दिनों में प्रियंका गांधी करती हुई नजर आए कांग्रेस के लिए और दबाव बनाने की कोशिश करें। और इसके अलावा लगातार भाजपा का हमला अमेठी पर रहता था। स्मृति ईरानी को उन्होंने उतारा अमेठी में लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए और स्मृति ईरानी काफ़ी सक्रिय भी हैं। पीएम मोदी रायबरेली में जाते हैं रैली करने के लिए, कुछ दिन पहले ही रायबरेली में उन्होंने रैली की। तो कहीं ना कहीं जिस प्रकार भाजपा का टेंशन अमेठी और रायबरेली में था, तो हो सकता है कि प्रियंका के माध्यम से अब कांग्रेस का भी अटेंशन सीधे सीधे बनारस पर हो और हो आने वाले दिनों में अगर आपको प्रियंका गांधी बनारस से चुनाव लड़ती हुई नजर आए तो कोई आश्चर्य नहीं होना चाहिए। लेकिन हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो प्रियंका के आने से सिर्फ फायदा नहीं पहुंचेगा कांग्रेस को, नुकसान भी होने की उतनी ही गुंजाइश है। पहला नुकसान क्या हो सकता है कि आपको याद होगा 2014 के चुनाव में थ्री जी की बात किया करते थे। वो थ्री जी कौन से थे? प्रधानमंत्री जो बात किया करते थे, एक टू जी, सी ए जी और जीजा जी। जीजा जी यानी कि वाड्रा पर, वाड्रा पर मनी ला, जो कि जमीन के मसले को लेकर एक केस चल रहा है हरियाणा में, तो हो सकता है आने वाले चुनाव में वाड्रा के बहाने प्रियंका गांधी के ऊपर निशाना कसा जाए। इसके अलावा प्रधानमंत्री मोदी लगातार चुनावी जनसभा में कहते आए हैं नामदार बनाम कामदार, तो एक बार फिर नामदार मतलब प्रधानमंत्री कहते हैं कि राहुल गांधी लोग जो कि नाम एक बड़े घराने से आते हैं और राजनीति में सीधे सीधे प्रवेश कर गए हैं और उन्हें सब कुछ गिफ्ट में मिला है, तो एक तरह से नामदार बनाम कामदार की राजनीति की हवा तेज हो जाएगी। इसके अलावा तीसरा और जो कि सबसे महत्वपूर्ण अगर मसला माना जाए तो वह यह है कि वंशवाद की बात जो लगातार एक बहुत बड़ा आरोप लगता आया है कांग्रेस के ऊपर, उस वंशवाद पर एक बार पुनः हमला करने के लिए भाजपा को एक और मौका दे देगा। लेकिन कांग्रेस के पास बहुत कुछ विकल्प नहीं बचे थे। इस स्थिति में कांग्रेस ने यह कदम उठाया, लेकिन आने वाले दिन तय करेंगे कि क्या प्रियंका कांग्रेस की यह राह 19 की राह आसान कर पाएंगी या यही प्रियंका का जो प्रियंका को जो बनाया वो आत्मघाती कांग्रेस के लिए साबित होगा। पर कुछ भी हो, एक तरह से कांग्रेस के काडर में उत्साह भरने के लिए प्रियंका आई हैं, तो ये निश्चित तौर पर नतीजे पॉजिटिव हो सकते हैं और निगेटिव भी हो सकते हैं। तो आने वाला चुनाव बताएगा। पर कहीं ना कहीं एक नेता और एक नेत्री जि, जि, जिसे आज राहुल गांधी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह भी रहे थे कि मैंने दो महीने के लिए ज्योतिरादित्य सिंधिया और प्रियंका को नहीं भेजा है, वो 2022 तक रहेंगे। और तो कहीं ना कहीं उनकी तैयारी विधानसभा चुनाव को लेकर भी है। तो जो एक वैक्यूम क्रिएट हो रहा था जो लगातार कुनबा कांग्रेस का घटता चला जा रहा था, वोट बैंक खिसकता चला जा रहा था कांग्रेस का, तो कहीं न कहीं प्रियंका के माध्यम से बचाने की कोशिश की की जा रही है कांग्रेस के द्वारा। देखना होगा यह प्रयोग कितना सफल रहता है या यह प्रयोग कितना आत्मघाती होता है। उन्नीस के चुनाव में सब कुछ तय हो जाएगा। लेकिन ज्योतिरादित्य सिंधिया को पश्चिमी उत्तर प्रदेश का बनाए जाने पर बात कुछ समझ में नहीं आ रही। पिछले ही दिनों जो ज्योतिरादित्य सिंधिया शिवराज सिंह चौहान से अचानक मिले। उस मुलाकात की 40 मिनट की मुलाकात ने मध्य प्रदेश की राजनीति में अचानक गर्मी ला दिया। तो वो देखना दिलचस्प होगा कि ज्योतिरादित्य सिंधिया कितना इफेक्ट डाल पाते हैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, जहां कांग्रेस का बहुत ज़्यादा वोट परसेंट नहीं है और वहां रालोद के साथ वो गठबंधन में रहे, यूपीए सेकेंड में भी अजीत सिंह की पार्टी रही है, उनके साथ वो गठबंधन चला चुके हैं। तो वहाँ कितना इम्पैक्ट कर पाते हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, ये बहुत बड़ा प्रश्न है। ये आने वाला चुनाव इनके भी तय करेगा। इसके अलावा गुलाम नबी आज़ाद साहब को, जो कि प्रभारी थे यूपी के, उनको मुक्त कर दिया गया यहाँ से और उन्हें हरियाणा का प्रभारी बनाया गया। इसके अलावा जनरल सेक्रेटरी जो थे कांग्रेस के, इसके पहले महासचिव जो थे उनको भी, अशोक गहलोत को भी मुक्त करके वेणुगोपाल को बनाया गया है कांग्रेस का महासचिव। तो इस तरह से ये फेरबदल कांग्रेस के संगठनात्मक हुआ, जो कि महत्वपूर्ण था। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण था प्रियंका गांधी का सक्रिय राजनीति में प्रवेश, और अब वो अब कांग्रेस के लिए रैलियां भी करती हुई नजर आएंगी। तो हो सकता है कि उत्तर प्रदेश के बजाय राहुल गांधी आने वाले दिनों में आपको दक्षिण भारत में ज़्यादा सक्रिय नजर आएँ और प्रियंका और ज्योतिरादित्य सिंधिया के ऊपर ही प्रचार तंत्र की पूरी कमान सौंपी जाए। तो आपको पूरी रिपोर्ट कैसी लगी हमें जरूर बताइए, अपना फीडबैक दीजिए और इसके अलावा कमेंट बॉक्स में लिखिए कि क्या वाकई प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के जनाधार को बढ़ा पाएंगी या नहीं। आप क्या समझते हैं, अपनी राय दीजिए। अगर यह वीडियो आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करिए और अगर यह वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल।